नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मम्ता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल मम्ता जुए में कैसे हैं आप सब तो चलिए दोस्तों कि जितनी मेरी बहनों ने कहा था दिदी रात को कौन कौन से कारे करते हैं और कौन कौन से कारे हमें नहीं करने चाइए तो इसी के उपर आज का यह हमारा वीडियो है तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा बैल आइकन को प्रेस कर दिजेगा जिससे की मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे तो देखिए हमारी रोटी जो है बन गई है तो हमें रात में कौन से कारे करने है तो सबसे पहला कारे है कि चकला और बेलन को हमें धो लेनी है और कौन से कारे हमें नहीं करना है जो कि हमारे बड़े बुजूर को कहते हैं इग्णोर कीजेगा यह रोटी जो है बहुत गोल नहीं हुआ तो लेकिन फूल गया अच्छे से तो छेड़ा हो गया टेंसन में आप लोग देख रहा है इसलिए और टेंसन हो गया तो ओफ कर देती हूं गैस को और इसको मैं रख लेती हूं तो देखिए कौन से कारे हमारे बड़े बुजूर कहते हैं कि रात में करनी चाहिए और कौन स से मेरी बहन बोली है कि दिदी पर्थन का क्या करें तो देखिए इसको ना जब आटा का रोटी वगरा बनाती हैं तो इसको चेंज करते रही आप लोग बार बार इसी को मत यूज कीजिए और जब इसको अलग से आप कुछ बनाते हैं रोटी वगरा तो आप जो है कुवारे बच्चों को ना दे गाय वगरा को दे सकते हैं या आप लोग खुद भी खा सकते हैं जो मम्मी लोग हैं बच्चों को ना दे कुवारे बच्चों को पर्थन की रोटी नहीं देनी चाहिए तो देखिए रात में हमें क्या-क्या नहीं धोनी है तो तवा एक तो तवा एकद देती हूं भक देती हूं और बर्तन में सरे घुखेंगे रात को यह जितने खाय प्यूंठ बड़तन हम लोग लिये हैं दो चार रोटी बचा ता के लिए के लिए हैं इसको पलट के रखी ती दूदवाले बरतन को इसमें बनाई थी खीर और सेवाई तो इसे पलट के रख देंगे न तो अच्छे से भीग जाता है और रात में यह सब बर्तन दो लूँगे कडा ही और कुकर नहीं दो सकते हैं सबस्क्राइब दों करने हैं इसमें क्या हमें करनी है तो देखे इसके लिए मैं समझा दे रह鬼 हों मैं निकाल के रख लेती हूं और इस कडा ही केवल पान ही इसको हमें सुब व्थكر लिए बड़े लोग ग 내일 रत में बड़े लोग कहते हैं कई रखनी तो इसको को को cały Econom क्योंनी है और किचन्या चोटर थि से बड़ लोग मिम प्रुड़े कमें ज्युदे आप अड़ी ड्रन द् hairs मा लेजे छोटा बच्चा है या देरी हो गया है मतलब कुछ कारण बस अगर छोड़ना पड़े तो छोड़ सकते हैं लेकिन कोशिस कीजिएगा कि रात में जूठा बर्तन छोड़कर ना सोएं तो यह बर्तन भी हमें धोनी और यह दो जो बर्तन है इनको हमें नहीं धोनी है इनको साइड में हमें रख देनी है और यहां जो आटा वेगरा गीरा है तो इसको हम साफ कर लेंगे जो पर्थन गीरा है इसको हम कपड़े धिगा कर अच्छे से पोच लेंगे बहुत डीप क्लीनिंग आप लोग मत कीजिए आप लोग पूछते हैं कि दिदी हम लोग चू माने में मिट्टी का चूला होता था ठीक है तो मिट्टी का चूला जो है रात में लीपा नहीं जाता था मिट्टी से गोवर मिट्टी से जो ही लीपाता है गाउं में तो इसलिए नियम है कि रात में गर्मा गरम हमें नहीं पोचनी चाहिए तो देखें बहुत डीप क्लीन परद्धन हो आठा गीरा हो तव आप लोग निकालिएका नहीं तो डीप क्लीनिंग हमें चूणा को ündर कलेंगे थोड़ा बहुत करने कि तो कोक्रोज आ जायेगा चीटी आ जायेगी तो कोक्रोज से बचानी के लिए थोड़ा बहुत पोछ दीजेगा और ये self है जो counter top है इसको भी हम पोचेंगे ठीक है तो इसको भी भीगा कर आप लोग थोड़ा बहुत पोच लीजिए और तवा को आप लोग कहते हैं कि दिदी इसके तवा और कडाही देखें मैं समझा दे नहीं इसके उपर रखेंगे चूला जब पोच लिए तो रात में इसक के उपर रख के भार नहीं छोड़नी है किसी प्रकार की चीज हो दूद हो तावा हो कडाई हो सब कुछ हमें उतार लेनी है तो कैसे हम उतार के रखेंगे सबसे पहले self को हम लोग countertop को अच्छे से clean कर लिजिएगा बहुत deep cleaning मत कीजिएगा हम सूबा उड़के deep cleaning अच्छे से कर लेंगे अभी थोड़ा बहुत कर लिजिएगा क्यूंकि गर्मा-गरम सफाई करना जब सही नहीं होता तो इसको देखिए हमें क्या करनी है तो यह ठो रोटी लेंगे हमें चिडियों को देनी है और रात को हम अपने पूर्वजों के लिए ऐसा माना जाता है एक रोटी चावल पराठा पूरी जो ही आपके घर बना है आप लोग इस प्रकार से दोचार आलू का दाना या जो ही सबजी आपके घर है आप लोग इसको ढख दीजि और ये रोटी भी हम ढख देंगे और ढख कर फिर हम सोने जाएंगे तो पहला हो गया कि सेल्फ को अच्छा से थोड़ा बहुत क्लीन कर लेनी है दूसरा नियम क्या हो गया ऐसे भोजन ढख कर सोनी है तीसरा नियम क्या होगा गैस चूले को हलका फुलका साफ करेंगे कड़ ओर तवा इसके ऊपर रख के नहीं सोएंगे चौथा नियम क्या हो गया कि इसको गर्मा गरम हम नहीं धोएंगे पाच्वा नियम क्या हो गया कि बागी सारे बरतन को साफ करके सोनी है और जितने आपके और भी जो काउंटर टॉप है इनको भी अच्छे से राकोई थोड़ा बहुत क्लीन कर लिजेगा, ऐसे सुबह तो हमें फीर करनी है, सुबह के लिए मैं बीडियो डालूँगी, आप लोग बार बार डिमांड कर रहे हैं, जल्दी से बीडियो डाली है, ठी यह बर्तन को मैं उतार कर देती हूं, इसको मैं हटाके दूसरे जगधे टरंस्फर कर देती हूं, और यहां पर तावा को कभी ऐसे नहीं रखते हैं, ठीक है, और खाड़ा भी नहीं रखते हैं, खुला रखेंगे कोई मतलब जानवर वगेरा इसके उपर गंदगी कर देग तो नियम है कि तावा को कभी भी पलट कर रखनें लेकिन लोगों को भी यह नीअ में लगेगा पता में उनके हां कैसे रखा जाता है लेकिन हमारे दाधी कहती धी ति की तावा को ऐसे रखेंगे तो मा लिजे कोई श्लिकिली हो इसके ऊपर हो चभि तो duda करम गोए OUT और इस कड़ाई को मैं सुबह माजूंगी अभी वास नहीं करूंगी तो कड़ाई को भी मैं उतार कर रख दिए और ये भगवान के लिए मैं ढख दी भोजन और देखें इसमें जो पानी है ना इस पानी को हम फेक दिने कड़ाई में रखेंगे और सुबह इसको वास करेंग बरतन अब धोंगी तो वीडियो जो है बहुत बड़ा हो जाएगा तो बरतन ऐसे हमें धो कर सोनी है ठीक है और यहां पर आप लोग इस प्रकार का यह देखिए वनीला का ऐसे आइसक्रीम का डबा है आप लोग कोई भी आइसक्रीम या कुछ भी मतलब यहां पर एक छोटा सा मीनी डस्ट बीन भी रख सकते हैं इसमें मैं क्या करती हूँ छोटे छोटे चावल रोटी के जो टुकडे होते हैं इसमें कठा करती हूँ यह बहुत हैं बार बार हमारे कमर पे जोड नहीं पड़ता डस्ट बीन में डालने में पैर से दबाने में तो ऐसा आप लोग जाडू लगाती हूँ बिल्कूल मत लगाएगा देखे में जाडू लगा के समझा दे रही हूँ मुझे नहीं लगानी चाहिए लेकिन वीडियो के लिए जो जो करना पड़ता है तो यह हो गया कीचन का काम आधा अधू रखी हूँ कुछ भी साफ नहीं की हूँ चूला हल का फूल का कड़ाई वेगरत तवा नहीं धोएंगे याद रखेगा लो बड़े बरतन नहीं धोया जता है और वह बरतन में बाद में साफ करूंगी जो कि मैं बता दी और दूद है आटा एक्स्ट्रा बचा है सब कुछ फ्रीज में रख दीजे तो सभी को मालूम होगा और फीर हम सोने जाएंगे तो सोने से पहले क्या करनी है तो वह भी करके मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूं तो दिखिए मैं भगवान के रूम में अभी नहीं जाओंगी लेकिन आप लोग जाकर पड़दा वेगरा हमारे घर में फैला देते हैं भगवान का तो भगवा से नमस्कार करके और फीर हम जो है सोने जाएंगे ठीक है तो इस प्रकार से आप लोग भी कर लीजिए गा तो चली भगवान के रूम को मैं थोड़ा सा बंद कर देती हूं तो यह वीडियो मेरा यहीं तक था दोस्तों फिर मिलती हूं एक नए वीडियो में तक-Tक के लिए नमस्कार स्वस्त रहिए सुरक्षित रहिए और जहां कहीं भी रहिए खुब खूस रहिए